नमस्कार दोस्तों, मैं रणवीर सिंह स्वागत करता हूं फिर से आप सभी का आपके अपने परिवार RamBa Classes में। तो दोस्तों हम लोग बात करेंगे लोक नृत्यों पे, folk dance पे बात करेंगे, है ना, क्योंकि आजकल जो है एग्जामिनर इस तरफ ज़्यादा देख रहा है। शास्त्रीय नृत्यों पे हम लोगों ने चर्चा कर ली थी और जैसा कि विदित है ssc gd का एग्ज़ाम चल रहा है और यूपीपी का भी एग्ज़ाम होना है और वहाँ से क्वेश्चन जो है इस टॉपिक से ठीक ठाक मात्रा में उठाए जा रहे हैं ना, लगातार ट्रेंड के अनुसार। तो जो भी एग्ज़ाम है आगामी होने वाले सबके लिए इंपॉर्टेंट है और फिलहाल जीडी के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही है, वहाँ से हर बार हर रोज़ क्वेश्चन उठाया जा रहा है। तो हम लोग जो है लोक नृत्यों के साथ साथ जो लोक संगीत है और जो जनजातीय नृत्य हैं, है ना, जो जो जनजातियाँ परफॉर्म करती हैं उन नृत्यों को और उन राज्यों को भी कवर करेंगे। तो छोटा सा बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, बहुत ज़्यादा वाइड नहीं, इंपॉर्टेंट चीज़ें रखी गई हैं। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए। यदि आप कोई भी एग्ज़ाम के प्रिपरेशन में लगे हैं तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो एंड तक बने रहिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए, जिससे मिल सकेगा नोटिफिकेशन सबसे पहले। दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं lok nritya, है ना। तो लोक नृत्यों पे चर्चा करेंगे। देखिए लोक नृत्य के साथ साथ हम लोग संगीत पे भी चर्चा करेंगे क्योंकि वहां से भी क्वेश्चन उठाता है। देखिए किस क्षेत्र में क्या परफॉर्म किया जाता है वो हम देखेंगे, है ना। और ये लोक नृत्य या नाट्यमंच है, उधर आपके लोक संगीत देखने को मिलेंगे। तो लद्दाख वाले क्षेत्रों में हम देखते हैं जाब्रो, सोंडोल, लोसोन, ये सब महत्वपूर्ण लोक नृत्य हैं, है ना। तो ये ध्यान रखेंगे। लोक संगीत से बहुत ज़्यादा उसमें चर्चा नहीं है। कश्मीर में रऊफ बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है, हिकात, कूद, कूद, जशीन, भांड पाथेर, ये सब के सब क्वेश्चन बने हुए हैं लगातार, है ना। तो ये जम्मू कश्मीर हो जाएगा, ठीक है ना। चकरी जो है जम्मू कश्मीर का लोक संगीत हो जाएगी, ठीक है, चकरी लोक संगीत हो जाएगी, ये याद रखेंगे। और हिमाचल प्रदेश का हम देखेंगे तो नाटी नृत्य, छम, बुराह और करयाल, ये सब महत्वपूर्ण लोक नृत्य हैं। कहाँ के? हिमाचल प्रदेश के। हम उत्तर से नीचे की ओर आ रहे हैं ना लगातार। तो हिमाचल प्रदेश में नाटी नृत्य, क्षम और बुरहा करयाल, ठीक है ना। पंजाब वाले में जानते हैं आप लोग भांगड़ा और गिद्दा, तो ये महत्वपूर्ण है, महिलाएं परफॉर्म करती हैं इसकी, इसको, ठीक है ना। अच्छा, एक इसमें जो है थोड़ा लद्दाख में एक और आप जोड़ लीजिए, बहुत ज़्यादा वो पूछा जा रहा है, हालांकि पूछा जा चुका है, लोसांग। लोसांग याद रखेंगे। और लोसार सिक्किम का है, जबकि लोसांग हो जाएगा हिमाचल लद्दाख का, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण है। उसके उपरांत हम राजस्थान से बात करेंगे। यहाँ पे ठीक ठाक लोक नृत्य हम देखते हैं और उसके जो लोक संगीत है, गीत है वो भी। तो घूमर है ना, घूमर, कालबेलिया lok nritya, कठपुतली lok nritya, गणगौर, तेरह ताली, भवाई ख्याल, ये सब lok nritya कहाँ के हो जाएंगे? राजस्थान के, ठीक है, राजस्थान के lok nritya हो जाएंगे। यहाँ का जो लोक संगीत हो जाएगा पंखीरा, लोटिया, ढोला, मारू, ये सब यहाँ के लोकगीत लोक संगीत है, ठीक है ना, कहाँ के? राजस्थान के। एक बार पुनः राजस्थान का अगर कोई एग्जाम देंगे वहाँ तो महत्वपूर्ण ही है, बाकी सभी नेशनल लेवल पे एग्जाम होते हैं वहाँ भी क्वेश्चन खूब पूछा जाता है, बाकी जगहों से भी। तो घूमर, कालबेलिया, कठपुतली, गणगौर, तेरह ताली, भवाई ख्याल, ये सब हो जाएंगे lok nritya राजस्थान के। जबकि पंखीरा, लोटिया, ढोला, मारू ये कई बार पूछा गया है, तो ये हो जाएगा राजस्थान का लोकगीत। उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो रासलीला मथुरा वृंदावन क्षेत्र में इसको परफॉर्म किया जाता है। चरकुला, ये चरकुला पूछा ही गया था, चरकुला से आर आर ओ exam में अभी जो समीक्षा अधिकारी था उसमें पूछा गया था, है ना। तो चरकुला उत्तर प्रदेश का है, इसमें दिए ढेर सारे होते हैं, एक सौ छह दिए होते हैं और सर पे रख के एक पहिया सा, सा होता है। बाकी नौटंकी, विदेशिया, ये सब हो जाएंगे उत्तर प्रदेश के lok nritya. जबकि लोक गीतों में हम बात करेंगे तो सोहर गाया जाता है बच्चे के जन्म के उपरांत, कजरी गाई जाती है फसल मौसम के अनुरूप, ये यूपीपी में जो अभी कैंसिल हुआ उसमें पूछा था इससे संबंधित। रसिया गीत गाया जाता है, होरी ब्रज वाले क्षेत्र में, आल्हा गीत जो बुंदेल वाले क्षेत्र में आल्हा गाया जाता है। अच्छा, ये दिया ये है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जो है बहुत एकदम से प्योर छांट करके जो महत्वपूर्ण है वही रखे गए हैं। तो ये लोक गीत हो जाएगा उत्तर प्रदेश का। उसके अलावा हम अगर आगे चर्चा करेंगे तो हरियाणा का अगर देखेंगे तो स्वांग, स्वांग और घोड़ी नाच, ये हरियाणा का lok nritya है, है ना। स्वांग जैसे महिलाएं स्वांग रचाती हैं उस तरीके का, तो स्वांग हो जाएगा और घोड़ी नाच हरियाणा। उत्तराखंड से क्वेश्चन खूब पूछा था, तो कुमाऊं झूला, झोरा, झोरा lok nritya है, तांदी और चौफला, ठीक है ना, ध्यान रखेंगे। उत्तराखंड के अलावा भी झोरा कई बार उत्तर प्रदेश से भी पूछ लेता है, तो झोरा उत्तर प्रदेश, हालांकि उत्तराखंड का झोरा रहेगा, याद रखेंगे। कुमाऊं झूला, झोरा, तांदी और चौफला ये उत्तराखंड के lok nritya हैं। जबकि अगर हम गीतों की बात करेंगे तो बसंती गीत और घसिया, घसिया, घसियारी वाली जो गीत होती है वो गढ़वाल के लोग गाते हैं, घसियारी गीत, ठीक है ना, घास वाला। गुजरात में हम देखेंगे तो lok nritya में गरबा, डांडिया, भवई, ये आप जानते हैं, भवई टिप्पणी, तो ये महत्वपूर्ण है, बहुत बार जो है रिपीट करता है, बिल्कुल आसान भी है। भवई थोड़ा ध्यान रखेंगे। रास जो है यहाँ का लोकगीत हो जाएगा, कहाँ का? गुजरात का रास, गुजरात का लोकगीत।
मध्य प्रदेश की अगर हम चर्चा करें तो मटकी, कर्मा, गणगौर, भगोरिया, माचा, ये सब क्या हो जाएंगे, lok nritya हो जाएंगे। कहाँ के, मध्य प्रदेश के। ध्यान रखेंगे मटकी, कर्मा, गणगौर, भगोरिया और माचा। उसके बाद छत्तीसगढ़ का हम देखेंगे तो पांडवानी और कापलिक, ठीक है, सॉरी कपालिक, ये lok nritya है छत्तीसगढ़ का, पांडवानी और कपालिक। उड़ीसा की बारे में बात करेंगे तो क्षऊ, छऊ और यात्रा, यात्रा जात्रा कई कई जगह पे हो तो परेशान नहीं होना है, यात्रा ध्यान रखेंगे। इन दोनों में, इन दोनों में आपको बस थोड़ा सा अंतर रखना है, यात्रा और जात्रा में बस थोड़ा सा ध्यान नहीं, बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होंगे कि अरे एक ही जगह, तो ध्यान रखेंगे। यात्रा उड़ीसा में, जैसे मैं कैसे याद किया हूँ, आमतौर पे उड़ीसा में हम देखते हैं जो जगन्नाथ मंदिर है पुरी का, वहाँ से कुछ ऐसा मैं इमेजिन करता हूँ, हालांकि निकाला जाता है, एक रथ यात्रा निकाली जाती है, तो यात्रा निकाली जाती है ना, रथ यात्रा, तो उससे अब आपको डाउट नहीं होगा। जबकि पश्चिम बंगाल में क्या होता है, यात्रा होता है, ठीक है ना, तो ये ध्यान रखेंगे। फिलहाल अभी इसको हम लोग कवर करते हैं। उड़ीसा में छऊ और यात्रा, यात्रा जो है उड़ीसा का है lok nritya, जबकि दसकठिया जो होगा यहाँ का लोकगीत हो जाएगा। पश्चिम बंगाल में देखेंगे तो कीर्तन होता है, छऊ होता है, ध्यान रखेंगे कॉमन कॉमन सा है, जबकि यात्रा जात्रा अलग है। तो यात्रा जो है पश्चिम बंगाल का lok nritya हो जाएगा और भटियाली यहाँ का हम लोग संगीत लोकगीत देखते हैं। बिहार से देखें तो चैता विदेशिया यहाँ का lok nritya है, सामा चकवा है ना, ये भी lok nritya है, और जट जटिन जो है यहाँ का लोकगीत हो जाता है, ठीक है ना। उसके अलावा आगे अगर हम चर्चा करें तो महाराष्ट्र में तमाशा बहुत बार पूछा गया, तमाशा और दशावा दशावतार ये यहाँ के lok nritya हैं, जबकि लावणी और पवाड़ा ये जो है यहाँ का लोकगीत हो जाएगा। लावणी बहुत बार पूछा है, तमाशा लावणी से बहुत बार क्वेश्चन रिपीट किया गया है। बाकी बहुत ज़्यादा फिल्टर करके रखा गया, बहुत ज़्यादा नहीं रखा गया इसमें। कर्नाटका का देखेंगे तो यक्षगान कर्नाटक कई बार सुनते होंगे, और कर करगा तो कुर्ग, कुर्ग कर्नाटक से याद हो जाएगा करगा, ठीक है, ये इसका lok nritya है। केरल में हम देखेंगे तो थुल्लल है ना, कोथू, थैयाम और मुडियट्टू, ये सब यहाँ के lok nritya हो जाएंगे। पुनः एक बार रिवाइज करिए, थुल्लल, कोथू, थैयाम, मुडियट्टू, है ना, ये यहाँ के lok nritya हैं। जबकि पादयानी यहाँ का लोकगीत हो जाएगा, कहाँ का, केरल का, ठीक है ना, केरला का। तमिलनाडु में अगर हम देखेंगे तो कुम्मी, कड़ागम, है ना, तेरुकुत्तु, ये यहाँ के lok nritya हो जाएंगे तमिलनाडु के। असम से बहुत बार पूछता है, ये तो जानते ही हैं, इसमें दिमाग नहीं लगाना है। बे-, बेहू, अंकिया नाट, है ना, ये कुछ महत्वपूर्ण है, बाकी हैं तो बहुत सारे, लेकिन कुछ कुछ एकदम से महत्वपूर्ण रखे गए हैं। फिर हम देखेंगे मिजोरम का, तो बांस नृत्य कहाँ किया जाता है, मिजोरम से, बहुत बार रिपीट करता है ये क्वेश्चन, ठीक है, बांस नृत्य मिजोरम में। और साइकुतिजई और चपाचारकूट, ये यहाँ की लोकगीत हो जाएंगे, कहाँ के, मिजोरम के, ठीक है। मणिपुर का अगर हम बात करेंगे लोकगीतों में तो साना लामोक, लाई हरोबा या हड़ोबा लिखा हो तो भी परेशान नहीं होंगे, ये यहाँ का लोकगीत हो जाएगा। कहाँ का? मणिपुर का। अब हम थोड़ी सी जनजातियों पर भी चर्चा करेंगे। ये यहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा अब उठाया जा रहा है तुलनात्मक रूप से सिर्फ लोक नृत्यों से। यहाँ से क्वेश्चन किस तरीके से उठा ले रहा है कि ये किस जनजातियाँ, कौन सी जनजातियाँ इसको परफॉर्म करती हैं। और दूसरा जो है एक और चीज़ आपको याद हो जाएगा कि कौन सी जनजाति किस जगह पर रहती है, ठीक है ना। दो चीज़ें हमारी यहाँ पे कवर हो जाएंगी, तो जनजाति और नृत्य। तो जनजातियों में देखते हैं, माथा नृत्य करती हो जनजाति, जो छोटा नागपुर पठार के क्षेत्र में हम पूरा देखते हैं ना, छोटा नागपुर का पठार पूरा जो मध्य प्रदेश का एरिया, छत्तीसगढ़, झारखंड, ये बोला पूरा बेल्ट है, तो हो जनजाति माथा नृत्य करती है। सरहुल, आपको देखिए दो क्वेश्चन, दो चीजें एक साथ आपको यहाँ पे पढ़ लेनी है। सरहुल नृत्य उरांव जनजाति करती है जो झारखंड से बिलोंग करती है, ये ध्यान रखेंगे, सरहुल झारखंड, ठीक। उरांव नहीं पूछ ले तो सिर्फ ये पूछ लेगा ना सरहुल कहाँ का लोक नृत्य है, तो आप बता पाएंगे झारखंड का, या उरांव कहाँ रहती हैं झारखंड में, या सरहुल नृत्य किससे संबंधित है, किस जनजाति से, तो उरांव से। तो इस तरीके से काफ़ी कुछ चीज़ें हमारी क्लियर हो जाएंगी, क्योंकि वहाँ की जो चीज़ें छूटी हुई थी, जो ऊपर कम चीज़ें रखी गई थी, वो यहाँ पे कवर कर ली गई हैं, ठीक है ना। क्योंकि आप देखेंगे ये सब चीज़ें। सैला नृत्य और सुआ नृत्य ये बैगा जनजाति करती है, यह छत्तीसगढ़ से बिलोंग करती है बैगा जनजाति, तो ध्यान रखेंगे सैला नृत्य और सुआ नृत्य बैगा जनजाति छत्तीसगढ़। उसके बाद कर्मा नृत्य ये कोल जनजाति करती है, झारखंड से बिलोंग करती है, है ना, कर्मा कोल जनजाति झारखंड। रेंगमा नृत्य जो है रेंगमा ही करती है, रेंगमा जनजाति है जो नागालैंड से बिलोंग करती है, है ना, तो रेंगमा। बांस नृत्य बहुत बार आ, पूछा गया है, अभी हम पहले भी पढ़ के आए हैं, तो बम्बू मतलब बम्बू कहते हैं, तो कुकी और नागा जनजातियां इसको परफॉर्म करती हैं, ठीक है ना, बांस नृत्य। वैसे अभी ऊपर हम लोग पढ़ के आए हैं, तो आप जरा फिर से कमेंट करिए आ, कितना आपको याद हुआ, पता चल जाए कि बांस नृत्य किस राज्य से बिलोंग करता है, क्योंकि यहाँ पे इसमें आ, नहीं दिया है। तो हालांकि जनजातियों से काफ़ी काफ़ी कुछ चीज़ें क्लियर हो जाएंगी आपको, लेकिन फिर भी आप कमेंट करिए किस राज्य में परफॉर्म किया जाता है बांस नृत्य। उसके बाद हम बात करेंगे बिलमा नृत्य। बिलमा नृत्य बैंगा जनजाति करती है जो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में रहती है। बैंगा जनजाति बिलमा लोक नृत्य करती है। घुरमा लोक नृत्य जो है बिंझल और खोड़ा, ये दो, दोनों जनजातियां परफॉर्म करती हैं, उड़ीसा से बिलोंग करती हैं। बिंझल और खोड़ा घुरमा लोक नृत्य। डंडारिया जो है गोंड जनजाति करती है, आंध्र प्रदेश में बिलोंग करेगी गोंड जनजाति। तो ये हमारा जो हुआ टॉपिक यहाँ पर समाप्त, ठीक है ना। और काफी महत्वपूर्ण है ये सब चीजें, ठीक है ना। तो बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन जितनी ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें थी उसको यहाँ पे रखा गया है, है ना। तो सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, इसको देखिए। उसके बाद जल्द ही आपको लगभग सौ क्वेश्चन जो है folk dance और उनसे संबंधित क्वेश्चंस पे, फोक के साथ साथ उसमें जो है शास्त्रीय भी रहेंगे, तो कवर कर लिया जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा, प्रीवियस ईयर में कई बार रिपीट किए गए हैं, उनको हम लोग कवर करेंगे, ठीक है ना। तो इस वीडियो में इतना ही। कमेंट करके बताइए कैसा लगा ये वीडियो। उसके बाद जो है चैनल पर अभी भी नए हैं, सब्सक्राइब अभी आपने नहीं किया तो कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस रखिए। मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।